ये है हमारा पोको का F4 डिवाइस और इसके लिए OxygenOS का एक लेटेस्ट अपडेट आया है जो कि Oneplus 12R से पोर्ट करा गया है। और इसमें क्या कुछ चीज़ें वर्किंग नॉन वर्किंग देखने को मिलती है, कैसे इसे डालना है, उसकी सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की ताकि आपको सारा डिटेल इसके बारे में पता चल सके। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना, क्योंकि आपके कमेंट आए थे भाई Oneplus का अपडेट आ गया है, था वीडियो दे दो, तो ये रहा आपके सामने। सबसे पहले चीज़ देखो है कि यहाँ पे आपको गूगल डायलर मिलता है जो कि बहुत सारे लोगों को दुखी कर देगा, क्योंकि यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग के टाइम में ये गले फाड़ के अनाउंस कर देता है, भाई चोरी की जा रही है तुम्हारी आवाज़, बाद में तुम्हारे खिलाफ यूज की जा सकती है, इसलिए जवान पे लगाम रखे। इसका कहने का मतलब यही होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक एडवांटेज आपको मिलता है कि यहाँ पे डिफ़ॉल्ट इसका हाइपर कैमरा दे दिया गया है, जिसकी वजह से आपको कैमरे से रिलेटेड परेशानी नहीं आएगी और फोर के सिक्सटी एफ पी एस भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। Oneplus का यहाँ पे आपको गैलरी सपोर्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी Oneplus के सारे एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिलते हैं, गेम टर्बो वगैरह और बाकी जेन मोड वगैरह, जो कि सही है। सेटिंग के अंदर यहाँ पे आते हैं अबाउट पे, तो यहाँ पे OxygenOS 14.1 लिखा गया है, जहाँ पे हमारे मेंटेनर हैं जो कि काफ़ी लंबे टाइम से हमारे लिए OxygenOS प्रोवाइड कर रहे हैं और बाकी अदर OS जो कि मुझे काफ़ी पसंद आता है और मैं इन्हें बिग थैंक्स भी कहना चाहूँगा। इसके बाद यहाँ पे हम स्टोरेज साइज की बात करते हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे स्टोरेज साइज में जो सिस्टम है वो है थर्टीन पॉइंट फाइव जी बी के आसपास का। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है Android 14 5 जुलाई 2024 का सिक्योरिटी पैच वगैरह है एंड्रॉयड का। बाकी सेम कॉमन ऑप्शन वगैरह मिलते हैं। इस बार के OxygenOS 14.1 के अंदर कुछ कुछ चीज़ें चेंज हुई थी जो कि मैं आपको दिखा दूं। पहला यह सिस्टम एंड अपडेट का सेटिंग पहले थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था, यहाँ पे आ चुका है, और सिस्टम ऐप अपडेटर भी यहाँ पे आ चुका है। बट पोर्ट यूजर्स के लिए कोई खास बिग डिफरेंट या एडवांटेज नहीं मिलने वाला, क्योंकि यहाँ पे पोर्ट है तो अपडेट अगर यहाँ पे करते हो तो आपको अपने फ़ोन से हाथ धोना पड़ेगा, तो इसलिए अपडेट मत कर लेना, ठीक है। बाकी यहाँ पे सिस्टम रिपेयर का एक नया मोड ऐड हो चुका है, यानी फ़ोन में प्रॉब्लम आया है, रिपेयर करवाना आप चाहते हो कि आपका डेटा सिक्योर रहे तो इसे ऑन करो और जाकर दे आओ अपने सर्विस सेंटर वगैरह या शॉप पे। तो ये भी सिर्फ Oneplus के ओरिजिनल डिवाइस के यूजर्स के लिए है, पोर्ट वाले यूजर्स के लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसे भी आप इग्नोर मारो। बाकी वही सारे सेम चीज़ें आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वर्सेशन, जो कि सिर्फ और सिर्फ पहले एक्सेसिबिलिटी ही था। और यहाँ पे जो है ना आपको स्प्लिट स्क्रीन, यहाँ पे साइड बार वगैरह, ये आइकन जो दिखाई दे रहे हैं, इनके पहले डिफरेंट आइकन हुआ करते थे, थोड़े लुकिंग अच्छे थे, बट अब इसे थोड़ा सा सिंपल टाइप के सेटिंग में डाल दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो यहाँ पे भी थोड़ी चीज़ें बदल दी गई है, बाकी सेटिंग तो वही के वही है। बैटरी के अंदर सेम वही सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है, चार्जिंग लिमिट और स्मार्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज वगैरह नहीं है। यहाँ पे डिजिटल वैल्यूइंग, लोकेशन, सेफ्टी और हाँ यहाँ पे आपको मिल जाता है सिक्योरिटी प्राइवेसी के अंदर AOSP वाला पूरा का पूरा लुक, जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था। डिवाइस अनलॉक में आते हैं तो फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट दोनों नज़र आते हैं, बट फेस अनलॉक आपका यहाँ पे वही सेट नहीं होता, बस इसके आगे आपका है जो बढ़ता ही नहीं है। और वैसे भी OxygenOS के जितने भी आज तक अपडेट आए हैं सभी के अंदर हमारा फेस अनलॉक डेड ही रहता है, तो इसमें भी ज़्यादा उम्मीद लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद नोटिफिकेशन स्टेटस बार, जहाँ पे आपको मिल जाता है hide notification detail on lock screen, wake up का ऑप्शन यहाँ पे मोर के अंदर, वही नोटिफिकेशन हिस्ट्री वगैरह और बाकी स्टेटस बार वगैरह के ऑप्शन आपको मिलते हैं। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, जहाँ पे आप देखो ब्राइटनेस थोड़ी सी कम हो गई अभी क्योंकि ऑटो ब्राइटनेस काम कर रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे लाइट कम आया तो इसने खुद को कम कर लिया। बाकी यहाँ पे एडेप्टिव टोन, जो कि अभी तक मुझे नोटिस नहीं हुआ कि काम कर रहा है या नहीं, आप देख लेना आपके लिए वर्किंग रहता है या नहीं। उसके बाद रिफ्रेश रेट, जो कि आप इसे हाई कर लेना क्योंकि डिफ़ॉल्ट ऑटो पे ही रहता है। बाकी स्क्रीन अटेंशन वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे जो हमारा होम स्क्रीन है जिसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, वही सेम टू सेम आपको OxygenOS वाला लॉन्चर मिल जाता है, वही सारे सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। और रिसेंट टास्क में आप फ्री मेमोरी शो करवाना चाहते हो वो कर सकते हो, कुछ ऐप्स को आप यहाँ पे लॉक भी कर सकते हो। और OxygenOS शुरू से काफ़ी ज़्यादा रैम कंज्यूम करता है, फ्री कम रखता है OxygenOS, ColorOS, Realme सारे एक ही थाली के चत्ते बट्टे हैं। तो यहाँ पे आप देखो one point three five G B है, जिसमें से टोटल यहाँ पे six plus four G B RAM दिखाई दे रहा है। तो ये मत सोचना कि भाई इस पोर्ट के अंदर ऐसा थोड़ा कम रोम शो हो रहा है, ऐसा नहीं है, ये ओरिजिनल और इनका नेचर ही है, कुछ ज़्यादा ही इनको भूख लगी रहती है, सब कुछ खा लेते हैं। MIUI भी कुछ कम नहीं है, जो कि आज के टाइम में hyperos का कपड़ा पहन के बैठ गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है वॉलपेपर एंड स्टाइल, जहाँ पे वॉलपेपर्स मिल जाते हैं जो कि कुछ लाइफ वाले 21 हैं और बाकी यहाँ पे नॉर्मल से 70 वॉलपेपर्स हैं। तो जो भी वॉलपेपर अच्छा लगे वो आप डालो या अलग से डालो, मर्जी आपकी। AOD काम कर रहा है, बट हाँ इसकी जो ब्राइटनेस है ना इतनी कम रहती है सम टाइम कि भाई आपको चश्मा लगा के देखना पड़ जाएगा। लेकिन अभी के टाइम पे देखो जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ये अच्छे खासा काम भी कर रहा है, तो मे बी सम टाइम दिक्कत दे या मे बी सम टाइम दिक्कत ना दे, आप इसे देख लेना एक बार और मुझे बता देना। इसने मेरी नाक कटवा दी क्योंकि जब मैं टेस्टिंग कर रहा था, जब डाउन था और वीडियो के टाइम में, लाइव के टाइम में ये सही से काम कर रहा है, क्या बे। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एज लाइट के कंट्रोल्स वगैरह, क्विक सेटिंग्स वगैरह, जो कि ये सारी चीज़ें सेम टू सेम है, सिमिलर है, जिसमें कोई खास चेंज आपको देखने को नहीं मिलता, तो ये वैसा का वैसा ही है। बाकी सेम कॉमन ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पे हेलो ऑडियो वगैरह, जो कि Oneplus का फीचर्स है वो आपको देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कॉमन देखने को मिलेगी। और यहाँ पे जो हमारा स्टेटस बार है इसमें कुछ खास ज़्यादा बदलाव नहीं आया है, बट हल्के फुल्के फॉन्ट्स वगैरह चेंज हुए हैं, उन्हें इग्नोर मारते हैं। और हाँ, वॉल्यूम बार के अंदर चेंज आ चुका है, जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था, बीच में इसे थोड़ा और बड़ा बड़ा कर दिया गया था, बट एक और अपडेट आया उसके बाद इसे थोड़ा सा और अच्छा और एडजस्ट कर दिया गया है, जिसकी वजह से थोड़ा ब्यूटीफुल नज़र आने लग गया है। इनका जो सर्च बार है वही जो कि थोड़ा बहुत आईफोन से इंस्पायर है, लेकिन हाँ वैसा सिमिलर तो नहीं है, बट हाँ ठीक है, जो कुछ भी है सही है। यहाँ पे जो साइड बार वगैरह है, जहाँ पे आपको जो रिसेंट और फाइल डॉक का भी फीचर्स मिल जाता है, जो कि Oneplus का काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स है, जहाँ पे कई सारी चीज़ें आप यहाँ पे रख सकते हो, जो कि मुझे पसंद आया। बट इसे स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत परमिशन देनी पड़ती है, उसके बाद ये काम करता है। और आप चाहते हो कि ऑनलाइन स्टोर भी काम करें तो आप अपने अकाउंट से भी इसे साइन इन कर सकते हो। और रही बात यहाँ पे टेस्ट रिजल्ट क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट इतने ही एप्लीकेशन आपको देखने को मिलते हैं, जो कि सही है। बाकी आप अपने हिसाब से डाल लेना।
स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि 29 के बाद मॉर्निंग में आता है 25, जहाँ पे फुल नाइट में 4% का बैटरी ड्रॉप है। जो टाइमिंग हमारा है वो है नाइन आवर्स ट्वेंटी वन मिनट का, जो कि मैं कहूँगा ठीक है। अनटू स्कोर जो कि 68 का है, थोड़ा बहुत और बेटर हो सकता था, बट कुछ खास यहाँ पे इंप्रूवमेंट नज़र नहीं आता। सीपीयू टोटल में मैक्स गायब हो जाता है, इसलिए मैंने इसे दोबारा रन किया, जहाँ पे 3,12,000 मैक्स है और मिनिमम यहाँ पे 1,99,000 है। तो थ्रोटलिंग नज़र आती है, थोड़ा और स्टेबल होता तो और ज़्यादा बेटर होता। गीक बेंच में डाउन साइड है दोनों सिंगल और मल्टी, तो कि इंप्रूवमेंट मुझे नज़र नहीं आया लॉन्ग टाइम के यूजेज के बाद भी। और सेकेंड डे का बैटरी ड्रॉप जो कि 70 के बाद मॉर्निंग में आता है 66, फिर से 4% का बैटरी ड्रॉप यानी सिमिलर स्टैंड बाई देखने को मिला। 11 का सपोर्ट आपको मिल जाता है, डिवाइस सर्टिफाइड मिलता है, तो बैंकिंग ऐप में दिक्कत नहीं आने वाली। बाकी कैमरा वगैरह हमारे यहाँ पे काम कर रहा है, इसमें कोई इशूज़ वगैरह नहीं आता। और फिर से मैंने अनटू रन किया तो स्टेबल रिजल्ट आया, कोई भी इंप्रूवमेंट या डाउन साइड देखने को नहीं मिला। इसलिए मैंने कहा कि भाई यहाँ पे स्टेबिलिटी जो स्टार्टिंग में मिलती है ना वही सेम रहती है, इंक्रीज नहीं होती। और वो हाँ अच्छे से ठीक से परफॉर्म कर रहा है, कोई खास बिग इशूज नहीं है। तो अगर आप OxygenOS डालना चाहते हो, हाइपर से बोर हो चुके हो, मोड से बोर हो चुके हो, तो इसे ट्राई कर सकते हो। और इस बार का Flashing Guide भी बिल्कुल ही सिंपल सा है, बस रोम को अनजिप करो, वहाँ पे एक इंस्टॉलर का फोल्डर नजर आएगा, उसे ऑन करो, बैट फाइल को रन करो, आपके फ़ोन के अंदर फ्लैश हो जाएगा। और हाँ, अगर आपको 5G का सपोर्ट चाहिए तो अपने डिवाइस के सपोर्टेड रीजन का एफ डब्ल्यू फ्लैश कर लेना ताकि आपका 5G वर्किंग हो जाए। और कुछ एक्स्ट्रा पैच वगैरह इस बार डालने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज आप चाहो तो इस रोम को अपने टी ऑफिस से भी फ्लैश कर सकते हो और हैंड टू हैंड एफ डब्ल्यू को फ्लैश कर लेना, फॉर्मेट रिबूट कर लेना ताकि आपका 5G वर्किंग रहे और ये रोम भी स्टेबल काम करता रहे। तो बस एक छोटा सा सिंपल सा गाइड है, कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पैच डालने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, आपको लगता है कि स्टटर वगैरह कर रहा है ज़्यादा, आपको स्मूथनेस चाहिए Oneplus टाइप का, तो एक अलग से पैच दिया गया है, उसे आप अपने रिकवरी से डाल लेना। उसके बाद इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा स्मूथनेस के अंदर, अगर आपको ऐसा फील होता है तो ठीक है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और शायद Download Link वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, जहाँ से आप इसे डाउनलोड वगैरह जो कर सकते हो। Bye bye.